Hello students, welcome to channel maths mint by Kamlesh. आज मैं सॉल्व करूंगा class 10 के लिए area related to circles chapter से एक्सरसाइज 12.2 क्वेश्चन नंबर 6 NCERT book से। I hope you will please like and subscribe this channel. Thanks. Question is a chord of a circle of radius 15 centimetre. तो एक मान लीजिए ये सर्किल हुआ, इसका रेडियस हो गया 15 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ये भी रेडियस है 15 सेंटीमीटर, ये ओ डाल दिया सेंटर, ठीक है। Subtends an angle of 60 degree a chord, तो ये कॉर्ड है, ये कॉर्ड है, ये सबटेंड 60 डिग्री का मतलब ये जो है मेरा थीटा, जिसको लिखते हैं फॉर्मूला बाद में, ये 60 डिग्री है, ठीक है। At the centre find the areas of corresponding minor and major segment. तो माइनर सेगमेंट ये हुआ और मेजर सेगमेंट ये पूरा हुआ, इस दोनों का एरिया कहता है निकालने के लिए, ठीक है। तो इसमें लिख देंगे रेडियस कितना है आंसर में लिखेंगे, इसको पहले कर देते हैं, इसको नेमिंग कर देते हैं। ये हो गया पी क्यू एक, पी क्यू क्या है, कॉर्ड है, ठीक है। इस पॉइंट को आर लिख देते हैं, इस पॉइंट को एस लिख देते हैं, ठीक है। तो लिख देंगे, ये हो गया एक सेंटर हो, एक सर्किल हो गया जिसका सेंटर ओ है। पी क्यू क्या हो गया, कॉर्ड हो गया। कॉर्ड से जब सेंटर पर सबटेंड करते हैं तो वो एंगल 60 डिग्री बनता है, ठीक है। ये माइनर सेगमेंट हो गया, ये बड़ा सा मेजर सेगमेंट हो गया। इस दोनों का माइनर और मेजर सेगमेंट का एरिया निकालना है, ठीक है। अब लिख देंगे आंसर में रेडियस कितना है 15 सेंटीमीटर, ठीक है। एरिया ऑफ सेक्टर क्या हो जाएगा, area of sector O P R Q, O P R Q, ये क्या हो गया माइनर सेक्टर, ये हो गया माइनर सेक्टर, ठीक है। ये पूरा निकाल दिया, ये माइनर सेक्टर हो गया ओ पी आर क्यू, ये माइनर सेक्टर होता है। और ये क्या हो जाएगा, इसको हटा करके, इस सेक्टर को हटा करके बाकी क्या होगा, मेजर सेक्टर होगा। तो area of O P R Q, O P R Q, ये एरिया निकाल देंगे। इसका एरिया क्या होता है फॉर्मूला से, equal to theta by 360 degree into pi r square, ठीक है। यहाँ थीटा है 60 degree by 360 degree into pi का वैल्यू कितना लिखा है क्वेश्चन में थ्री पॉइंट वन फोर और इंटू आर कितना है फिफ्टीन, इसको फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन कर देंगे। ये कट गया सिक्सटी से three sixty one by six हो गया, तो डाल देंगे वन बाई सिक्स को, ये सिक्स को काट देंगे इससे, तो ये कितना हो जाएगा थ्री से टू हो जाएगा, ये क्या हो गया फाइव हो गया, तो ये हो गया थ्री पॉइंट वन फोर है ना by two into five into fifteen, ठीक है। अब ये कट जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट वन, ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव सेवन, ठीक है। वन फिफ्टी सेवन का डबल हो जाएगा थ्री हंड्रेड फोर्टीन। अब इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थ्री बचा, फाइव इंटू फिफ्टीन सेवेंटी फाइव और थ्री सेवेंटी एट, डिसमल हो गया। यहाँ इसको कर देंगे फिर फिफ्टीन से मल्टीप्लाई, ये दोनों का मल्टीप्लाई ये हो गया फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव है ना, सेवन बचा, फिफ्टीन एट जा वन हंड्रेड ट्वेंटी और सेवन सेवेंटी फाइव हुआ था उसका, अब बच गया कितना टेन, तो ये हो गया कितना वन हंड्रेड फाइव, तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटीन, ठीक है। ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया, ये पूरे सेक्टर का निकल गया। सेक्टर में ये भी है और माइनर सेगमेंट भी इंक्लूड है, ये ट्रायंगल भी है और माइनर सेक्टर में ये triangle O P Q plus minor segment, ये दोनों इंक्लूड है। हमको ये निकालना है तो इसमें क्या करेंगे, ये पूरा सेक्टर का जो एरिया निकाले हैं इतना का, उसमें से ट्रायंगल का एरिया माइनस कर देंगे। अब देखते हैं ट्रायंगल क्या है। In triangle O P Q, ये ओ पी क्यू ट्रायंगल हुआ, उसमें क्या देखते हैं O P is equal to O Q, ठीक है, क्यों, रेडियाई ऑफ सेम सर्किल, ठीक है, ये रेडियाई ऑफ सेम सर्किल है, ये फिफ्टीन सेंटीमीटर, ये दोनों रेडियस है इसलिए बराबर। जो भी हम लिखते हैं कौन किसके बराबर है, कौन एंगल किसके बराबर होगा, कौन साइड किसके बराबर होगा, उसके अगेंस्ट में जो थ्योरम या जो लॉजिक है हमको लिखना चाहिए, नहीं तो मार्क्स थोड़ा कट जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब लिखेंगे since equal sides of a triangle subtends equal angle, equal side होगा, ये दोनों इक्वल है तो ये सबटेंड भी करेगा एंगल, तो ये भी इक्वल होगा। इससे क्या हो गया, इसलिए angle O P Q, O P Q is equal to angle O Q P, O Q P हो गया, ठीक है। अब ट्रायंगल का तीनों एंगल मिलकर के 180 होता है, तो लिखेंगे angle O P Q plus O angle O Q P plus P O Q, angle P O Q is equal to 180 degree होता है। ये दोनों बराबर है यहाँ से, और ये कितना है, ये 60 डिग्री है दिया हुआ क्वेश्चन में, तो ये हो गया 2 angle O P Q is equal to कितना हो गया 180 माइनस 60, ठीक है। तो ये हो गया angle O P Q is equal to 120 by two कर देंगे, ये हो गया 60 डिग्री। इसलिए अब क्या हो गया, ये दोनों एंगल बराबर ही है, ओ पी क्यू 60 डिग्री हो गया, ऊपर वाला भी पहले से दिया हुआ 60 डिग्री दिया हुआ। So each of the angles of triangle O P Q, each of the angles of triangle O P Q are equal to 60 degree. ये तीनों एंगल क्या हो गया, 60 डिग्री हो गया। So triangle O P Q is an equilateral triangle, इसलिए तीनों एंगल 60 60 60 हो गया, तो इसका मतलब ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। बहुत इसको नहीं भी लिखते हैं, सीधे लिख देते हैं ये इक्विलेटरल है, लेकिन लिखना चाहिए इक्विलेटरल क्यों है क्वेश्चन में, इसलिए क्लैरिफाई कर देना चाहिए इसको, ठीक है। अब ये मेरा इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया। अब लिख देंगे एरिया, जो आप क्वेश्चन में जो पूछता है ये इसका कैसे फाइंड करेंगे, ये सब निकाल लिए। अब फाइंड कर लेंगे। अब सब कुछ मेरा सभी कुछ तैयार है सभी मटेरियल निकालने के लिए। Area of minor segment, area of minor segment क्या हो गया, ये हो गया P R Q P, P R, P R Q P, P R Q P, ये हो गया माइनर सेगमेंट, ये, ये सब हो गया माइनर सेगमेंट। तो इसको निकालेंगे, ये कि-, कितना होगा तो लिख देंगे इसमें area of minor segment minus area of triangle O P Q. पूरा सेक्टर में से इसको निकाल देंगे तो निकल जाएगा। अब इसका फॉर्मूला निकाल देंगे, इसका क्या होता है, निकाला हुआ मेरा पूरा minus minor sorry area of minor sector, area of minor sector है, यहाँ निकाल चुके हैं एरिया ऑफ माइनर सेक्टर, ये one one seven seven five हुआ, तो one one seven point seven five है, ये निकाल चुके हैं। उसमें से एरिया इसका निकालेंगे, इक्विलेटरल ट्रायंगल का क्या होता है, root three by four into side square, ये फॉर्मूला होता है। तो इसमें डाल देंगे one one seven seven five minus ये क्या हो जाएगा रूट थ्री बाई फोर, और ये क्या हो गया, साइड कितना है मेरा फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, ठीक है। ये हो गया one one seven seven five, ये फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन कितना होता है टू ट्वेंटी फाइव होता है। तो यहाँ क्या कर देंगे minus two twenty five by four into root three, ठीक है। अब ये हो जाएगा one one seven seven five minus, इसको अगर ब्रेक करते हैं डिसमल में तो ये हो जाता है fifty six point two five into one point seven three, one point seven three दिया हुआ है, रूट थ्री के बदला वन पॉइंट सेवन थ्री लिखना है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, है ना, root three one point seven three, तो इसको इसी से कर दिए वन पॉइंट सेवन थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा one one seven point seven five और मल्टीप्लाई करने पर ये होगा ninety seven point three one two five, ये हो जाएगा twenty point four three seven five centimetre square. ये एक आंसर निकल गया मेरा, ठीक है, ये निकल गया माइनर सेगमेंट का। अब है क्या निकालना, area of major segment, area of major segment निकालेंगे तो ये क्या होगा, कंप्लीट एरिया होगा। मेजर सेगमेंट ये पूरा जो है इसको निकालने के लिए पूरा सर्किल में से ये इसको क्या करेंगे, माइनर सेगमेंट जो अभी निकाले हैं उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा area of circle minus area of minor segment.
क्वेश्चन में कोई खास नहीं है, लेकिन इसमें कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है डेसिमल का, इसीलिए थोड़ा इसको गौर से करना पड़ेगा। Maths में दो चीज़ है, एक तो कंसेप्ट होना चाहिए करेक्ट और कैलकुलेशन करेक्ट होना चाहिए। इसमें कंसेप्ट में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कैलकुलेशन इसका थोड़ा ज़्यादा क्लमजी है, इसलिए कैलकुलेशन इसका ठीक से करेंगे। ठीक है, अब एरिया ऑफ सर्किल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और इसका एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट कितना है, twenty point four three seven five, ये भी निकाल चुके हैं twenty point four three seven five. अब इसको देख लेते हैं, ये क्या हो जाएगा, पाई कितना दिया हुआ है, three point one four into fifteen into fifteen minus twenty point four three seven five. ठीक है, अब इसको लिख देंगे तो इसको करेंगे मल्टीप्लाई, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, हैंड में सिक्स ट्वेंटी वन है ना, और क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन टू बचा, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी, फोर्टी फाइव और two forty seven, two decimal है तो टू डिसमल के बाद डाल दिया, इंटू वन फिफ्टीन और होगा minus twenty point four three seven five. अब इसको कर देंगे तो फिर फिफ्टीन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा fifteen zero zero, fifteen one जा फिफ्टीन, हैंड में one, one hundred five, one, one hundred eight, ten बचा, सिक्सटी वन सेवेंटी। ठीक है, ये हो गया मल्टीप्लाई करने पर। अब कितना है इसमें डिसमल, ये निकाल दिया इसका। अब इसमें माइनस डिसमल कितना है, इसमें टू डिसमल था, इसमें टू डिसमल डाल दिया। अब माइनस कर देंगे twenty point four three seven five. ठीक है, तो सेवन जीरो एट सेवन, इसको देख लेते हैं फिर एक बार, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन जीरो का जीरो, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, हैंड में वन, फिफ्टीन सेवन जा वन हंड्रेड फाइव, वन सिक्स होगा, सॉरी ये सिक्स हो गया। ठीक है, तो seven zero six point five zero, तो ये हो गया seven zero six point five zero में माइनस कर देंगे twenty point four three seven five, ये हो जाएगा six eight six point zero six two five centimetre square. यही इसका आंसर हो गया। तो ये दोनों इसका आंसर हो गया। ये हो गया माइनर सेगमेंट का और ये हो गया मेजर सेगमेंट का। यही क्वेश्चन में दिया हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है कैलकुलेशन के हिसाब से, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको अगर एक बार में न समझे तो फिर दूसरा दोबारा फिर इस वीडियो को देख लें। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। Thanks.